हलो दोस्तों हम लोगों ने पीछले क्लास में quadratic inequalities के कुछ problems किये थे और उसको समझे थे कि किस तरह से जब दो root होता है A और B किसी quadratic equation का तो कैसे between the roots क्या sign होगा और outside the roots क्या sign होगा यह हम लोग समझे थे जिससे कि जितने भी problems हैं आप encounter होते होंगे limit में, functions में, domain range में या बहुत जगहों पे तो वहाँ पे अगर आप यह चीज अगर आप समझ जाते हैं तो problem बहुत आसानी से बन जाता है तो हम लोगों ने वो दो problem discuss किया था पिछले class में वो video अगर आप नहीं देखें तो पहले उसको देख लीजिए वहाँ पे basic concept में इसको deal किया हो और फिर उसके कु पहले quantity equation होना चाहिए यह तो simple सी बात है ठीक है quantity equation होना चाहिए तो quantity question क्या होता है यह आपको पता है यह x square है दो root आ रहा है quantity equation है ठीक है दूसरा यह बोलता था कि x x square जो यहाँ पे है उसका coefficient ठीक है coefficient of coefficient of x square is positive अगर ऐसा है और third case होता है कि इसके जो roots निकलते है रूट्स ठीक है वो आप निकाल लिजे रियल रूट्स यहाँ पर अगर निकल रहा है यह तीन कंडिशन अगर होते है तो उस केस में जो साइन होता है दो रूट मल ली जाएगा A और B तो उस केस में होगा इन दोनों रूट के बीच में निगेटिव साइन होगा और दोनों यहाँ पर यह question है इसको आप साबसे problem किया है यहाँ पर कि यह minus x square है यानि कि coefficient of x square यहाँ पर positive नहीं निगेटिव है तो हम लोग उस तरफ ले जाएंगे इसको कैसे ले जाएंगे इसको positive करने के लिए क्या करना पड़ेगा दोनों तरफ negative से multiply करना पड़ेगा तो जब negative से multiply करेंगे तो यह sign change हो जाएगा जैसे कि आप बोलते हैं कि 5 is greater than 2 तो अगर minus 5 लिखेंगे तो यह less than minus 2 हो जाएगा तो यह एक तरीका वार समझने का दूसरा तरीका हो गया हम लोग ऐसे बोलते हैं कि इसको उठाके इधर ले जाओ तो जब इधर ले जाएंगे तो यह minus x यह minus 12 और यह इधर greater than equal to 0 हो जाए समझने हैं तो इसको अगर आप change करेंगे तो यह क्या हो जाएगा x square यह हो जाएगा minus x यह हो जाएगा minus 12 is greater than equal to 0 तो अब problem reduce हो गया इस case में अब क्या करेंगे इसके roots निकालेंगे इसके लिए हम लोग को equate करना पड़ेगा equate मतलो क्या equal to 0 करेंगे minus x minus 12 equal to 0 अब यह 12 है यहाँ माइनस है यह x square minus 4x plus 3x minus 12 equal to 0 लिखेंगे ठीक है अब यहाँ पर x common लिजे तो x minus 4 हो गया फिर plus 3 common लिजे तो x minus 4 हो गया equal to 0 तो हो गया x minus 4 into x plus 3 equal to 0 समझ मैं रहा है अब यहाँ पर क्या हो गया x minus 4 equal to 0 that implies x equal to 4 x plus 3 equal to 0 that implies x equal to minus 3 तो दो negative वाला left side में positive वाला उदर होगा इधर कहीं पर होगा क्या है अपना positive infinity और इधर कहीं पर होगा negative infinity यह number line का concept हो गया अब बोलता है अब यहाँ पर चेक कीजिए कि क्या यह quadratic equation है हाँ है x square का coefficient positive है यहाँ पर देखिए यह positive है 1 है तो 1 positive है और फिर 2 roots निकल क्या है 4 and minus 3 दोनों को number line पर यहाँ पर डाल दिया तो अब यह बोलता है कि अगर यह तीनों condition fulfill है तो इन दोनों के बीच का sign negative होगा और बाकी दोनों तरफ positive होगा यह क्यों होता है इसा यह हम लोग दूसरे videos में सीखेंगे उसके basic concept fundamental concept के बारे में यहाँ पर सिर्म problem solve करने time पर अग को अब यह negative होगया तो अब क्या बोलता है यह positive के लिए यहाँ पर डिफाइंड है ठीक है अब यहाँ पर कन्फ्यूज हो कि अब यहाँ पर negative के नहीं को जाना क्योंकि अब लोग इसको resolve करके यह लाय था और इसको solve करना है तो अब positive है यहाँ यहाँ पर greater than equal to 0 तो अब यह infinity to minus 3 minus infinity हमें सार छोटे वाले bracket में होता है और minus 3 यहाँ पर equal to sign है यानि कि minus 3 include include होने के case में यह वाला sign यह वाला bracket होता है और फिर union 4 2 क्या होगा 4 2 infinity फिर इस तरह से 4 यहाँ पर equal to है यह 4 root आया होगा है तो यह हो ठीक है तो यह होगे इसका answer ठीक है एक और different case देखते है जहाँ पर इसका application करेंगे हम लोग देखे यह next problem है 1 by x square minus x minus 6 greater than equal to 0 अब यहाँ पर देखे यह क्या करना है कि अब यह एक चीज़ सिर्फ यहाँ पर धिखान देना है extra कि नीचे में है यह x square minus x minus 6 याने कि जो भी root निकल के आएगा ठीक उस point पर यह function undefined होगा क्यों वो देखेंगे अभी आगे पहले इसको equate करते हैं और फिर root निकालते हैं हम लोग जो basic काम होता है x square minus x minus 6 equal to 0 तो equate किया हम लोगों ने अब यहाँ पर देखना है कि यह minus 6 है तो अब सबसे पहले यहाँ पर check भी कर लिए हम लोग कि यह minus x square से क्या है positive है तो सही हम लोग सही जाने कुछ alternate करनी कि इसकी जरूरत नहीं है तो अब यह होगा x square minus 3x plus 2x minus 6 equal to 0 यहाँ से x common लिजे तो x minus 3 plus 2 common लिजे तो x minus 3 equal to 0 ठीक है अब यह क्या होगया x minus 3 into x plus 2 equal to 0 समझ वारा है अब यह क्या होगया x plus 2 equal to 0 that implies x equal to minus 2 ठीक और यह x minus 3 equal to 0 that implies x equal to 3 तो 2 root निकल क्या है क्या minus 2 and 3 ठीक है तो अब इस चीज़ को हम लोग number line पे यहाँ पे डालेंगे यह minus 2 इधर की तरफ होगा तीन इधर की तरफ होगा यहाँ आगे क्या होगया positive infinity इधर क्या होगया negative infinity ठीक है तो अब हम लोग क्या बोलेंगे यहाँ है कि quadratic equation है यह वाला ठीक है quadratic equation है coefficient x square positive है ठीक है positive है और right side में 0 है यह तो है अबना prime condition की यह तो होना ही चाहिए right side में 0 तो यह 0 तो है इधर अब यह बोलता है कि greater than or equal to 0 के लिए यह defined है तो अब सबसे पहले क्या है यह जब तीनों condition fulfill होगया तो हम लोगों को यह पता चले है कि इसके बीच में negative होगा और दोनों तरफ positive होगा ठीक है root के यह पता चले है अब धियान देना यह positive के लिए greater than or equal to 0 के लिए defined है तो अब क् देखेंगे यहाँ पर minus infinity positive के दर है इस part में और इस part में तो नहीं है यह negative है तो minus infinity 2 minus 2 x belongs to अब यहाँ पर बात यह है कि यह minus 2 यह वाला bracket होगा यह वाला होगा अब यहाँ पर यह देखना है यह देखेंगे x minus 2 x plus 2 and x minus 3 है इसको यहाँ पर फिर से मैं लिखता हूँ 1 by इसको अगर break करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा x minus 3 into x plus 2 यही है ना यह function यही है यहाँ पर this is greater than equal to 0 अब यहाँ पर यह देखें कि यह चुकि नीचे में है यहाँ पर तो x equal to जैसे ही minus 2 यहाँ पर put करेंगे तो minus 2 plus 2 यह क्या हो जाएगा यह total time कहां चलाएगा 0 तो 1 by 0 undefined हो तो हम लोग उस case को हटा देंगे उस point को हम लोग include नहीं करेंगे इसके domain में हम लोग बोलते हैं इसको ठीक है तो यहाँ पर यहाँ पर 3 से 3 को भी नहीं include करेंगे क्यों क्योंकि जैसे यहाँ पर 3 put करेंगे हम लोग 3 minus 3 यह भी 0 हो जाएगा तो 1 by 0 फिर से undefined हो जाएगा त तो इसको भी हम लोग यहाँ पर include नहीं करेंगे तो इसका answer हो जाएगा यह समझ में आ रहा है अब देखिए अगर question इस तरह से है कोशी यहाँ पर लिखा हो कि minus x plus 2 into x minus 3 greater than equal to 0 यह अगर problem है समझ में आ रहा है comment box में आप इसका answer मुझे बताईए